Hello guys, welcome back to my channel. तो दोस्तों मैं लेकर आ गई हूँ एपिसोड 15 की हिंदी एक्सप्लेनेशन। तो चलिए दोस्तों देरी न करते हुए एपिसोड और वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि सभी बच्चे जो हैं अपनी क्लास में बैठे होते हैं। वहीं पे वो जो है जी तोड़कर मेहनत कर रहे होते हैं और अपनी पढ़ाई पे फुल फोकस कर रहे होते हैं, क्योंकि उनके पास सिर्फ अब सौ ही दिन बचे हैं अपने कॉलेज के एंट्रेंस एग्जाम के लिए, इसलिए वो जो है कड़ी मेहनत कर रहे होते हैं। वहीं पे मिस्टर शी जो है उन्हें ग्राउंड में बुलाते हैं और काफ़ी मोटिवेशनल स्पीच भी दे रहे होते हैं, जहाँ पे सभी बच्चे जो है मिस्टर शी की मोटिवेशनल स्पीच सुनकर काफ़ी ज़्यादा जोश में आ जाते हैं। वहीं पे स्पीच जैसी खत्म हो जाती है मिस्टर शी की, तो वहीं पे उनके हेल्थ का ध्यान रखते हुए कुछ नोटिस बोर्ड पे लिखा भी जाता है, कुछ रूल्स बनाए गए होते हैं। जहाँ पे लिंशी जब नोटिस बोर्ड को पढ़ती है तो उस पर लिखा होता है कि सभी बच्चे को जो है अब से सुबह छः बजे उठकर 800 मीटर की दौड़ लगानी होगी। जहाँ पे ये पढ़ने के बाद वो सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाते हैं। वहीं पे जोंगजिन कह रहा होता है कि हम इतना सब हैंडल कैसे करेंगे, सुबह सुबह उठकर ये दौड़ लगाना और फिर हमारी पढ़ाई शुरू हो जाना आठ बजे रात के साढ़े दस बजे तक, और ऊपर से हम सबके नहाने का टाइम भी साढ़े दस से ग्यारह बजे तक का है, तो इसका मतलब हमारे पास सिर्फ आधा घंटा ही बचता है। अगर हम शावर लेने के लिए लाइन में भी लगते हैं तो पाँच मिनट तो हमारे उसमें लग ही जाएंगे, तो इसका मतलब हमारे पास सिर्फ दस ही मिनट बचने वाले हैं नहाने के लिए। जहाँ पे वो लोग जो है ये सोचकर काफ़ी ज़्यादा पागल हो जाते हैं और परेशान हो रहे होते हैं कि आखिर अब वो कैसे हैंडल करेंगे इतनी सब चीज़ों को। वहीं पे फिर से उनकी क्लास लग जाती है, वो सभी लोग क्लास में बैठकर मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होते हैं। फिर तभी उनका अचानक से लंच भी हो जाता है, वो जल्दी जल्दी से लंच करते हैं और लंच खत्म कर कर फिर से पढ़ाई करने लग जाते हैं। वहीं पे लिंशी को तो पढ़ाई करते वक्त नींद भी आ रही होती है, जहाँ पे जोंगजिन जो है लिंशी की मदद करता है ताकि उसे क्लास के बीच में नींद ना आए। फिर वहीं पे उनकी क्लास जो है रात के साढ़े दस बजे तक चलती ही रहती है। फिर वहीं पे शियान जो है जोंगजिन से कहता है कि अब हमारी क्लास ओवर होने वाली है। फिर तभी वो काउंटिंग स्टार्ट कर देते हैं। वहीं पे क्लास जैसे ही ओवर होती है तो सभी लोग क्लास से ऐसे भाग रहे होते हैं जैसे उन बेचारों को कई साल बाद आज़ादी मिली हो क्लास से, सिवाय मियान और लिंशी के। वहीं पे वो सोच रही होती है कि आखिर ये लोग ऐसे क्यों भाग रहे हैं जैसे कोई बैटल राउंड चल रहा हो। तभी वहाँ पे उन्हें याद आता है कि ये लोग इसलिए भाग रहे हैं ताकि वो लोग जल्द से जल्द शावर ले पाए, क्योंकि उन्हें लाइन भी लगानी पड़ेगी। तभी वो लोग बोलते हैं कि हम लोग यहाँ पे बहस क्यों कर रहे हैं। वहीं पे वो दोनों भी जो है क्लास से फुर हो जाती हैं। और वहीं पे फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं जहाँ पे वो दोनों जो है शावर लेने के लिए पहुंच जाते हैं तो काफी भीड़ लगी होती है, सभी लोग लाइन में खड़े होते हैं। वहीं पे जोंगजिन अपने फ्रेंड्स के साथ शावर ले ही रहा होता है कि तभी वहाँ पे ग्यारह बज जाते हैं और अचानक से गर्म पानी की जगह ठंडा पानी आना स्टार्ट हो जाता है। और वहीं पे वो बेचारे ठीक से नहा भी नहीं पाते हैं और ऐसे कई बच्चे होते हैं जिन्हें तो बेचारों को मौका भी नहीं मिला होता है नहाने का। और फिर हम नेक्स्ट डे देखते हैं जहाँ पे जोंगजिन जो है मिस्टर शी के रूम में जाता है। मिस्टर शी उसे एक लेटर देते हुए उसे कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं। वहीं पे वो जब लेटर खोल कर देखता है तो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। वहीं पे वो जब ऑफिस से चला जाता है तो वहीं पे उसके फ्रेंड्स जो है लंच कर रहे होते हैं, जहाँ पे मियान और लिंशी तो ये डिस्कस कर रही होती है कि वो बेचारे तो ढंग से नहा भी नहीं पाई है। उन्होंने कभी भी नहीं सोचा था कि जब वो ट्वेल्थ क्लास में आएंगी तो उन्हें नहाने को भी नसीब नहीं होगा।
कि तभी वहाँ पे जोंगजिन पहुँच जाता है। वहीं पे लिंशी बोलती कि मुझे ऐसी स्मेल आ रही है जैसे कुछ अच्छा हुआ है, कुछ तो तुम छुपा रहे हो। जहाँ पे जोंगजिन कहता है कि कुछ भी नहीं है। वहीं पे वो अपना जो है लेटर निकालते हुए बताता है कि उसने जो है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के ओलंपियाड में गोल्ड मेडल हासिल किया है। तो इसका मतलब ये है कि उसे जो है अब एंट्री एग्जाम भी नहीं देना पड़ेगा, बल्कि उसको तो एडमिशन भी मिल चुका है उसकी फेवरेट झिंगुआ यूनिवर्सिटी में। वहीं पे सभी लोग जो है काफ़ी खुश हो जाते हैं और हैरान भी होते हैं और वहीं पे लिंशी और उसके दोस्त जो है उसे कॉन्ग्रेचुलेट करते हुए नजर आते हैं। वहीं पे जोंगजिन उससे कहता है उन सभी से कि मैं तुम सबका इंतजार करूंगा। जहाँ पे मियान कहती है कि तुम अब हमारा इंतजार कैसे कर सकते हो, तुम्हारा तो फाइनली एडमिशन भी हो गया है, तुम एंट्री एग्जाम भी नहीं दोगे, तो इसका मतलब तुम्हें तो अब स्कूल आने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, तो क्या तुम स्कूल नहीं आओगे? जहाँ पे वो लोग जो है उसकी तरफ देख रहे होते हैं और वहीं पे उन सबको जो है जोंगजिन से जेलेसी भी हो रही होती है थोड़ी थोड़ी सी, क्योंकि जोंगजिन को अब इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं जहाँ पे वो सभी लोग जो है क्लास में बैठे होते हैं। मिस्टर शी उनकी क्लास ले रहे होते हैं कि तभी वहाँ पे मिस्टर शी की नज़र पड़ती है कि एक हीटर वाटर बॉटल में पानी गर्म हो रहा होता है कि तभी वहाँ पे मिस्टर शी को जो है काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो बोलते हैं कि ये किसकी इतनी हिम्मत हुई क्लास में गर्म पानी करने की। वहीं पे लिंशी और मियान जो है काफ़ी शर्मिंदगी से अपना मुंह छिपा लेती हैं और दोनों आपस में बात करते हुए बोलती हैं कि लगता है कि हमारा ये गर्म पानी हमारे हाथों से गया। और फिर रात को वो दोनों बाथरूम में होती हैं और अपने बाल धोने के बारे में सोच रही होती है। वहीं पर उनके पास एक बॉटल होती है, उसमें से वो पानी निकालती है टब में, तो पानी काफ़ी ज़्यादा कम होता है। वहीं पे वो पानी को जब टच कर कर देखती है तो पानी बहुत ज़्यादा ठंडा होता है। जहाँ पे मियान कहती है लिंशी से कि इससे ज़्यादा तो मेरा हाथ गर्म है। फिर वहीं पे वो कहती है लिंशी क्यों ना हम अपने बालों को कल धो लें रात को शावर लेते वक्त। जहाँ पे लिंशी कहती है कि नहीं, हमने चार पाँच दिनों से जो है नहाए नहीं है, तो हमें जो है अपने बाल तो धोने ही होंगे, कितनी ज़्यादा बदबू भी आ रही है। फिर वो काफ़ी हिम्मत करते हुए दोनों जो है वो ठंडे पानी को यूज़ करते हुए अपने बालों को धोती हैं। फिर सुबह हो जाती है तो दोनों क्लास में बैठी होती है, उन दोनों की तबीयत खराब हो जाती है और दोनों को जुकाम हो गया होता है। वहीं पे शियान मियान को मेडिसिन देता है। वहीं पे जोंगजिन जो है लिंशी के लिए काढ़ा बनाकर लेकर आता है। फिर वहीं पे वो दोनों जो है आपस में डिस्कस करते हैं। जहाँ पे जोंगजिन जो है शियान से कहता है कि मुझसे जो है इन दोनों की हालत नहीं देखी जाती है, हमें कुछ तो करना पड़ेगा। जहाँ पे शियान कहता है कि मुझे अपने डैड से बात करनी पड़ेगी और उनसे कहना होगा कि उन्हें जो है शावर टाइम और बढ़ाना होगा ताकि ये लोग अच्छे से नहा पाए। और वहीं पे वो अपने डैड से बात करने के लिए चला जाता है। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं जहाँ पे जोंगजिन जो है अपने फ्रेंड्स के साथ स्कूल की छत पर बैठा होता है और उनसे डिस्कस कर रहा होता है और शियान का इंतजार कर रहा होता है। तब यहाँ पे शियान पहुंच जाता है तो वो लोग पूछते हैं कि क्या हुआ, क्या तुम्हारे डैड माने? जहाँ पे शियान कहता है कि उन्होंने मना कर दिया, उन्होंने कहा है कि तुम लोगों को पढ़ाई पे फोकस करनी चाहिए, ना कि नहाने पे ध्यान देना चाहिए। कि तभी यहाँ पे जोंगजिन कहता है कि मेरे पास एक आइडिया है, क्या तुम लोग मेरा साथ दोगे? जहाँ पे वो लोग बोलते हैं कि हाँ हम तुम्हारे साथ हैं। वहीं पे जोंगजिन फिर उन सबसे जो है अपना आइडिया शेयर करता है। फिर वो लोग सब मिलकर जो है प्लान बनाते हैं और फिर अपने मिशन पर जो है बारी बारी से निकल पड़ते हैं। जहाँ पे हम देखते हैं चेनमो जो है सीसीटीवी रूम में जाता है और बड़ी ही चालाकी से वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड को बेवकूफ़ बनाकर सारे सीसीटीवी कैमरास ऑफ कर देता है। वहीं पे हम दूसरी तरफ देखते हैं जहाँ पे गाओ भी जो है शावर रूम की चाबी चुरा रहा होता है और फाइनली चुरा भी लेता है कि तभी वहाँ पे गार्ड की नजर पड़ने वाली होती है उस पर कि तभी अचानक से वहाँ पे चेनमो पहुंच जाता है गाओ की मदद करने के लिए।
वहीं पे चैनमो जो है वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड को अपने बातों में लगा लेता है और गुआओ को जो है वहाँ से निकलने का मौका मिल जाता है। फिर वहीं पे गुआओ और चैनमो वहाँ से जैसे निकल जाते हैं तो वो दोनों आपस में काफी ज्यादा रूठे हुए होते हैं। तो पता चलता है कि दोनों के बीच में झगड़ा चल रहा है। वहीं पे गुआओ बोलता है कि मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं थी। जहाँ पे वो बोलता है कि क्या तुम मुझसे अभी भी नाराज हो? जहाँ पे वो बोलता है कि मैं तुमसे नाराज क्यों होऊंगा भला। वहीं पे हम दूसरी तरफ देखते हैं जहाँ पे जोंगजिन जो है शाह रूम केयर टेकर का फोन चुरा लेता है और उसे अनलॉक करने की कोशिश कर रहा होता है कि तभी वहाँ पे लिंशी का कॉल आ जाता है। लिंशी उसे बता रही होती है कि जोंगजिन मैंने सुना है कि आज हमारे नहाने का समय जो है थोड़ा सा एक्स्ट्रा होने वाला है, क्या ये सच है? जहाँ पे बातों ही बातों में जोंगजिन केयर टेकर के फोन का लॉक खोल लेता है और काफी खुश हो जाता है और उसमें से जो है वो Time चेंज कर देता है। वहीं पे केयर टेकर को भी ऐसा एहसास होता है कि उसका फ़ोन यहाँ पे नहीं है, तभी वो अपना फ़ोन ढूंढने लग जाती है। वहीं पे जोंगजिन काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है। जैसे केयर टेकर अपना फ़ोन ढूंढने के लिए रूम में जाती है तभी वहाँ पे जोंगजिन जो है बड़ी चालाकी से केयर टेकर का मोबाइल वहाँ वापस रखकर अपना काम पूरा कर कर वहाँ से गायब हो जाता है। वहीं पे हम दूसरी तरफ देखते हैं जहाँ पे शियान जो है ब्रॉडकास्ट रूम में जाता है और अपने मोबाइल से एक सॉन्ग चालू कर देता है, जहाँ पे सभी बच्चों को जो एक सिग्नल मिलता है। बच्चे काफ़ी खुश हो जाते हैं और बोलते हैं कि हमारे नहाने का Time जो है एक्स्ट्रा हो गया है। वहीं पे वो लोग जो है नहाने के लिए जा ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पे मिस्टर वू आ जाते हैं। मिस्टर वू को देखकर वो डर जाते हैं और रुक जाते हैं कि तभी वहाँ पे मिस्टर वू बोलते हैं कि मैंने कुछ भी नहीं देखा। इसका मतलब ये है कि मिस्टर वू भी जो है उन लोगों का सपोर्ट करते हैं, उनका साथ है। और वहीं पे वो लोग जो है काफी खुश हो जाते हैं और खुशी खुशी नहाने के लिए निकल पड़ते हैं। वहीं पे हम दूसरी तरफ देखते हैं जहाँ पे शियान ब्रॉडकास्ट रूम में होता है तो उसके डैड पहुंच जाते हैं। वो जैसे अपने डैड को देखता है तो वो अपने आप को लॉक कर लेता है। वहीं पे उसके डैड जो है काफी गुस्सा करते हुए उसे चिल्ला रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि तुम्हें बाहर निकलना ही होगा। जहाँ पे शियान कहता है कि नहीं डैड मैं नहीं निकलूंगा। तभी उसके डैड जो है उसे डरा धमका कर कैसे ना तैसे उसे बाहर निकाल लेते हैं, उसे पकड़ कर प्लेग्राउंड में ले जाते हैं और उसे पनिशमेंट दे रहे होते हैं। और वहीं पे वो तीनों भी जो है पकड़े जाते हैं और वहीं पे वो चारों एक्सेप्ट कर लेते हैं कि उन चारों ने ये सब मिलकर किया था कि तभी वहाँ पे मिस्टर शी उन चारों को जो है पनिशमेंट देते हैं, कभी उठक बैठक की या फिर दौड़ लगाने की। वहीं पे लिंशी और मियान जो है नहाने के बाद काफ़ी खुश होती है और अपनी खुशी जाहिर कर रही होती है एक दूसरे के साथ कि तभी वहाँ पे एक लड़की आकर उन्हें बताती है कि उन चारों को जो है पनिशमेंट दे रहे हैं मिस्टर शी. तभी वो दोनों जो है काफ़ी हैरान हो जाती हैं और टेंशन के मारे भागते हुए जाती हैं उस जगह पर। वहीं पे वो जैसी पहुंच जाती है तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स खड़े होते हैं और देख रहे होते हैं कि वो चारों कैसे दौड़ रहे हैं। उन चारों की हालत काफ़ी ख़राब हो चुकी होती है भागकर कि तभी वहाँ पे लिंशी और मियान जो है पहुंच जाते हैं तो मिस्टर शी से बोलते हैं कि हम दोनों भी जो है इनके साथ थे तो हमें भी जो है पनिशमेंट मिलनी चाहिए। वहीं पे वो भी जो है उन दोनों उन चारों के साथ दौड़ने लग जाती है कि तभी वहाँ पे सभी स्टूडेंट्स के अंदर जो है उन सबको देखकर हिम्मत आ जाती है। वो सभी स्टूडेंट जो है मिस्टर शी के पास आते हैं और बोलते हैं कि हम सब भी जो है इनके साथ मिले हुए थे तो हमें भी जो है पनिशमेंट मिलनी चाहिए। और वहीं पे सारे स्टूडेंट जो है उनके साथ दौड़ने लग जाते हैं पनिशमेंट के तौर पे। फिर वहीं पे पनिशमेंट जैसी खत्म हो जाती है तो मिस्टर वू अनाउंस करते हैं कि उन सभी का शावर Time जो है एक्स्ट्रा हो गया है, जिसे सुनने के बाद वो सभी स्टूडेंट्स काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। वहीं पे हम दूसरी तरफ देखते हैं जहाँ पे चैनमो और गाओ जो है आपस में लड़ रहे होते हैं, एक दूसरे को मार रहे होते हैं कि तभी वहाँ पे उनके दोस्तों को कोई आकर बताता है कि चैनमो और गाओ आपस में लड़ रहे हैं कि तभी वो लोग जो है भागते हुए चैनमो और गाओ के पास पहुंचते हैं। वहीं पे वो लोग पूछते हैं कि आखिर तुम लोग ऐसे लड़ कैसे सकते हो, तुम दोनों तो काफी अच्छे दोस्त हो, बचपन से गहरे दोस्त हो, तुम जैसी दोस्ती तो हमने कभी देखी नहीं थी, तो तुम दोनों में लड़ाई कैसे हो गई।
जहाँ पे गाँव जो है बताता है कि चैनमो जो है बहुत जल्द अपने पेरेंट्स के साथ दूसरी सिटी शिफ्ट होने वाला है। तभी वहाँ पे सभी लोग हैरान हो जाते हैं। वहीं पे गाँव जो है अभी भी काफ़ी ज़्यादा नाराज़ होता है क्योंकि वो ऐसे कैसे जा सकता है अपने बचपन के दोस्त को छोड़कर। जहाँ पे गाँव जो है वहाँ से गुस्से में चला जाता है। तभी वहाँ पे शियान समझाने के लिए जा ही रहा होता है कि तभी जोंगजिन बोलता है कि दोनों फ्रेंड्स हैं, ये दोनों आपस में सुलझा लेंगे, उन दोनों को सुलझाने दो। वहीं पे चैनमो भी उसके पीछे पीछे चला जाता है। वो गाँव को बताने की कोशिश कर रहा होता है कि तभी वहाँ पे गाँव से कह रहा होता है कि मेरे पीछे मत आओ, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता हूँ। कि तभी वहाँ पे चैनमो से बता देता है कि वो कल ही जाने वाला है सिटी को छोड़कर। जहाँ पे ये सुनने के बाद तो गाँव और भी ज़्यादा हर्ट हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। फिर हम नेक्स्ट डे देखते हैं जहाँ पे गाँव को जो है एक पार्सल रिसीव होता है। वो जैसे उस पार्सल को खोलता है तो उसमें शूज़ होते हैं और एक लेटर रिसीव होता है। और वहीं पे वो जैसे ही लेटर को खोलता है तो वो और किसी ने नहीं, चैनमो ने भेजा होता है। वहीं पे उसमें ढेर सारी इमोशनल बातें लिखी होती है। वहीं पे ये भी लिखा होता है कि हम दोनों बचपन से बेस्ट फ्रेंड्स हैं। उसने कभी ये नहीं सोचा था कि आज वो इस तरीके से उसे गुड बाय कहेगा, जिसे पढ़ने के बाद वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और वहाँ से निकल पड़ता है बस स्टेशन पे उसे गुड बाय कहने के लिए। कि तभी वहाँ पे हम दूसरी तरफ देखते हैं जहाँ पे चैनमो जो है बस स्टेशन पे होता है कि तभी वहाँ पे उसके सारे दोस्त जो है उसे गुड बाय कहने के लिए पहुंच जाते हैं। वहीं पे वो सभी लोग जो है उसे हग कर कर उसे गुड बाय कह रहे होते हैं और काफ़ी इमोशनल भी होते हैं उसके जाने से। कि तभी वो सब लोग जो है मिलकर डिसाइड करते हैं कि अब वो लोग जो है सीधा जिंगवा यूनिवर्सिटी में ही मिलेंगे। फिर वहीं पे चैनमो बस जा ही रहा होता है सबको गुड बाय कहकर कि तभी वहाँ पे गाँव की एंट्री होती है। गाँव जो है चैनमो को आवाज़ लगाता है। चैनमो जैसे ही गाँव की आवाज़ सुनता है तो उसके चेहरे पे स्माइल आ जाती है। फिर वहाँ पे गाँव जो है काफ़ी शॉर्ट में उसे गुड बाय कहता है। फिर और फिर वो लोग जो है चैनमो को सी ऑफ कर कर घर की ओर जा ही रहे होते हैं कि वहीं पे गाँव जो है अपने आप को काफ़ी अकेला महसूस कर रहा होता है। वहीं पे वो लोग जो है गाँव को इतना अकेला देखकर काफ़ी बुरा फील कर रहे होते हैं, काफ़ी सैड हो रहे होते हैं कि तभी वहाँ पे लिंची को काफ़ी डर लगता है कि तभी वहाँ पे लिंची जोंगजिन से कहती है कि मुझे डर लग रहा है कि कहीं एक दिन हम दोनों भी जो है ऐसे अलग ना हो जाए। जहाँ पे जोंगजिन उससे कहता है कि मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ कि मैं तुम्हें कभी भी छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा। जहाँ पे लिंची खुश होती है कि तभी वहाँ पे जोंगजिन को जो है मोबाइल पे उसे मैसेज आता है कि उसे जो एक बिजनेस स्कूल से ऑफर आया है, जिसे देखकर जोंगजिन काफी हैरान और परेशान हो जाता है कि तभी वहाँ पे लिंची जो उसे देखते हुए पूछती है कि क्या हुआ है जोंगजिन। जहाँ पे जोंगजिन कहता है कि कुछ भी नहीं। और दोस्तों यहीं पर एपिसोड 15 की एंडिंग हो जाती है। तो दोस्तों मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में एपिसोड 16 की हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ। आपको ये वीडियो और इस एपिसोड की हिंदी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी comment बॉक्स में comment कर कर जरूर बताएं। चैनल पर नए सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। And thanks for watching my video.